मनुस्य के जीवन में सबसे कीमती चीज समय होता है हम सब बैक्ति समय के अधीन होते है समय के साथ हम सब को चलना पड़ता है क्योंकि समय सबसे बड़ा बलवान होता है समय के आगे किसी का नहीं चलता है और ना चलेगा समय हर एक बैक्ती को एक बार अबसर देता है और हमें उस अबसर का सही उपयोग करना चाहिए क्योंकि समय बीत जाने के बाद वापस नहीं आता है कोई व्यक्ति कितना भी जैदा पैसा वाला क्यों ना हो पर वो व्यक्ति समय को नहीं खरिद सकता है जो दीन रात हम गुजार दिते हैं वो कभी वापस नहीं आ सकता है उसका एक पल भी बहुत मुल्लेवान होता है जो मिनट सेकेंड बीत गया वो कभी वापस नहीं आ सकता है कल क्या करेंगे कल क्या होगा वो सब समय को पहले सी ही पता होता है समय ही मनुस को अच्छा बनाता है और समय ही मनुस को बुरा भी बनाता है समय ही एक फकीर को राजा बनाता है और समय ही एक राजा को एक फकीर भी बनाता है हम सब को समय के साथ साथ अपने आपको बदलना पड़ता है क्योंकि समय ही सबसे बड़ा बलवान होता है क्योंकि आज अगर आप समय का महत्त नहीं देंगे तो कल आपका महत्त समय नहीं देगा समय ही हमें हसाता है और समय ही हमें रुलाता भी है याद करो जब हम पैदा होएते तब घड में कितनी हलचल हुआ करती थी घड में कितनी खुसिया थी पर जब घड में किसी का मौत हो जाता है तो कितना सूना सूना लगता है और हर एक बैक्ती के मन में कितना दुख आ जाता है इसलिए समय के साथ खुद को बदलना अपने पड़ता है इसलिए समय को बरवाद ना करें समय का सही उप्योग करें ताकि आपको आगे चलके यह ना महसुस करना पड़े कि कल मेरा फ्यूचर इतना बुरा था और आने वाला फ्यूचर भी मेरा बहुत बुरा होगा इसलिए समय का सही उप्योग करें दोस्तों यह वीडि और अगर आपके मन में भी कोई परकार की बीचार है तो हमें कॉमेंट की माद्यम से हम तक पहुंचाए